मैं भारत को भारती अता की मानिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगाए वैसे ही रख्त में कीचड बहुत हो गया माने कॉलेस्ट्रोल बहुत बढ़ गया तो वो जो इंसुलिन जाना चाहता है वो नहीं जा सकता जिस स्पीड से जाना चाहिए नहीं जा सकता स्लो हो जाता है कम जाता है या कभी-कभी ऐसा हो जाए कि रख्त बिल्कुल गाड़ा हो गया एक्तम ठिक हो गया तो वो इंसुलिन बैठ जाता है वहीं का और ग्लुकोज को लिए रहता है अपने साथ ग्लुकोज उसके ऊपर बै चीनी के साथ कोई connection नहीं है कॉलेस्ट्रोल के साथ connection है हमेशे आगर किस पाद डॉक्टर भी जानता लेकिन बताता नहीं हुई क्यों नहीं बताता क्योंकि कॉलेस्ट्रोल को कम जादा करना तो हमारे हाथ में हैं बता दिया इतनी सरल क्रिया थोड़ी देर पहले आप कम कर सकते हैं जादा कर सकते हैं डॉक्टर आपको ऐसे बहुत हो ये तो ठीक नहीं होगा जिन्दगी भर insulin का injection लेना जिन्दगी भर ये tablet खाना अब जिन्दगी भरी खाना है ये थोड़ा काम कर देता है क्योंकि ये नया नया है ठका हुआ नहीं है ये जाके थोड़ा सा खटखट कर देता है ग्लुकूस को पहुचा देता है लेकिन फिर उतनी देर के बाद वो कतम हो जाता है साइकल नहीं बना पाता है तो आपको क्या करना है डाइबिटीज के पेशेंट को भी सारी ताकत इस बात पर लगानी है कि उनका रत का कॉलेस्ट्रॉल घटे और जैसे जैसे कॉलेस्ट्रॉल घटेगा खून पतला होने लगेगा ये इंसूलिन ही गुलुकुल लेके जाने लगेगा अंदर जो नहीं ज किसी बात है तो डाइबिटीज के पेशेंट को भी वही करना है जो हर्ट के पेशेंट को करना है तो हर्ट और डाइबिटीज एक ही सिक्के के दो हिस्से हैं इसमें भी खून को बतला करना पड़ेगा कॉलेस्ट्रॉल कम करना पड़ेगा अच्छा कॉलेस्ट्रॉल बढ़ यह आपको बता है, जितने प्रस्क्रिप्शन थोड़ी देर पहले मैंने काई घी बदल दीजे, नमक बदल दीजे, तेल बदल दीजे, यह सब डाइबिटीज के लिए भी लागू होगे, जो हर्ट के लिए लागू होगा है, बस एक ही चीज लागू नहीं होगी, बदल दीजेगी, डाइबिटीज प्रेशन को, वो क्या-क्या है, आपके रसोई घर में शायद वो ना मिले, लेकिन बाजार में आसानी से उपलत है, जामून एक फल आता है, बोटनिकल नेम है, उसका जम बोले, हिंदी में हम सब कहते हैं जामून, उस जामून की गुटलि मिलती हैं बजार में, सूखी गुटलि, उनका पाउडर बनाना है, और वो पाउडर रोज एक चम्मच खाना है, गुन-गुने पानी के साथ, ये डाइबिटीज वाले को एक्स्ट्रा करना है, जामून की गुटलि का पाउडर बजार में मिलता है, खुद भी बना लो, जा सबेरे, जो भी लेना है सबेरे, एक चम्मच और एक चम्मच माने टी स्पून, खाली में लेंगे तो बहुत अच्छा, गुन-गुने पानी के साथ लें, चलेगा, उसके साथ भी ले सकते, यामुकी गुटलि का पाउडर सबेरे के पानी के साथ लिया जाते, और ज्यादा शुगर बढ़ी हुई है, तो समझ लीजिए, कॉलस्टोल और जाता है, तो इसको दो बार कर दिए, सुबह और शाम, शाम को हमेशा खाने के पहले ही लेना है, इसको जब पेलेना है, तो ये एक एक एक्स्ट्रा चीज है, बाकी मेती दाना आप ले सकते हैं, त्रिफला ले सकते हैं, वो सब चीजें जो हर्ट के लिए ले रहे हैं, वो तो ही, ये एक्स्ट्रा है, जामुन की गुठली का पाउडर, ये जामुन की गुठली के पाउडर चे साथ और भी कुछ है, जो ले सकते हैं, करेले के बीज का पाउडर, करेला है, उसके बीज दिकाल के सुखा और यहां तो करेला ही चोटा-चोटा करके सुखा लिजिए साल वर वो चलता है उसका पाउडर बनाके तो जामुन की उट्ली का पाउडर आदा चमज कर दीजे करेले का पाउडर आदा चमज कर दीजे ये मिक्स कर देजिए अब करेले के चोटे चोटे पीस निगा भी कट दिया है और इसमें चाहें तो नीम की निम बॉली बजार में मिलती है उसका भी पाउडर बना लीजे उसको भी आदा चमच ले लीजे तीनों मिलाकर डेड़ चमच हो गया जाहुं करेले का और नीम के निम बॉली का तीनों का पाउडर मिक्स करके डाइबिटीज के पेशिए इन वाले यह सिरु डाइबिटीज वालों डे लिगा और तीनों मिक्स करके लेंगे तो रिजर्ट बहुत अच्छे Olas अकेला भी लेए तो रिजर्ट है ऐसा नहीं है कि जामुन की गुटली के साथ करेला भी हो और उसके साथ नीमका निंबॉली का भी पाउडर है तब तो बहुत अच्छे रिजर्ट कि टीन महींने लगाता और फिर फिर बंद्र 20 दिन ब्रेक फिर तीन महीने लगाता है फिर 15 दिन ब्रेक जब आपको लगे कि आप विक्तली निकाली हैं तो बिना पीसर कोई दिकत नहीं कुछ भी मिठा खाए आदमी का बनाया हुआ यह बनाया हुआ है गण्यक रसका है गरम करके तो आजाता है तो उसमें कुछ ज्यादा कुछ मिलावत नहीं है और कुछ आदमी का दिमाग भी ज्यादा नहीं लगता है यह मिश्री आप जो है भी क्या सकते हैं टेशी खासकते हैं गुड खासकते हैं शहट भी ले सकते हैं यह लेकिन चीन नहीं शुक्र में जाजर पाग बना इस नियू डिकता है कुं। अगरत अ कुछ में ने जाकतो तो वो तो भूब है उसमें को यह सह थे रहे हैं यह स्टा सब मीठी चीजे जो बगवान की बनाई हुई है जरूर लीजे क्यों लीजे जान लीजे आदमी की बनाई हुई जो मीठी चीजे है उनमें ग्रूकोज है बगवान की बनाई हुई जो मीठी चीजे है वो सब फ्रक्ट्रोस यह फ्रक्ट्रोस जो है ना इसली डाइजेस्टिबल ने डाइबिटिक पेशेंग भी उसको हजम कर लेगा तुरह और यह ग्रूगोज है यह नहीं होता असानी से अभी जब सलेक्ट करना है तो आप एक ही उसका क्वालिटी देखिए उसका रंग जितना डार्क होगा उतना ही अच्छा जैसे मैं खड़ का होगा वाइट कलर का है येलो कलर का उतना ही खतरना है क्योंकि वह गुड़ नहीं है वो निर्मा वाशिंग पाउडर है गुड़ बनाने के लिए आप जानते हैं कई किसान हैं जो दूद से उसको साफ करते हैं तो वह गुड़ तो ऐसा हो जाता है डार्क और जो गुड़ बनाने में खराब है लेकिन खाने में वह यह अच्छा तो आप गुड़ वह खा सकते हैं डाइबिटीज के पेशन्ट के लिए फिर से रिपीट कर रहा हूं कि जो कुछ आप हर्ट के लिए करते हैं वह सम करना है एक्स्ट्रा जो मैंने बोल दिया जामुन की गु कि शीयम जम बोलें यह होग्योप है स वाई जट वाई आई इढे यू एम अस वाई जडवाई एडवाई ही यू एम सीजियम जम जम्बलीं जे ऐ एंगे को एल आई एंग सीजियम जंबोलिंग यह एक दवा है इसके आगे लिख लेना बदर टिंचर सीजियम जंबोलिंग बदर टिंचर यह दवा को को पानी में मिला के पीना जो डाइविटिक हैं 15-20 ड्रॉप चौथाई का गुर्गुना पानी अगर आपको जामुन की गुटली का पाउडर नहीं मिलता है तब यह दवा यूज कर सकते हैं मिल रहा है तो यह दवा मतला ही है क्योंकि यह दवा उसी से बनी हुई चौथाई का गुर्गुना पानी मिला दीजे और सबेरे दुपहर शाम खाने के पहले या ब्रेकफास्ट के पहले डिनर लंच के आदा गंटे पहले इसको पीना तो यह डाइविटिस के लिए करना और डाइविटिस के लिए एक चुटी चुटी बात है और जरूर आपको कि डाइविटिस के हर पेशेंट को ब्रेकफास्ट छोड़ना पड़ेगा डाइविटिस के हर पेशेंट को ब्रेकफास्ट छोड़ना पड़ेगा ब्रेकफास्ट के समय पर लंच करना पड़ेगा हर पेशेंट को यह कंपल सरी है आप अगर 8 बजे ब्रेकफास्ट क 5 बज़े के आसपास डिनर करें 8-9 बज़े लंच 4-5 के बीच में डिनर यह कंपल सरी है 5 का जादा से जादा 6 हो सकता 6 के आभी ने 8-8 सुर्यास्त होने के पहले और सुर्यास्त होने के एक गंटे के बाद आपका लंच हो जाना बीच में भूख लगे लिए, तो उसमें आपको कुछ ऐसी चीज़े खानी हैं, जैसे फल आदी ले लिजे, मुफली का दाना खा लिजे, चना खा लिजे, क्या, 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 मुफली का दाना खा लिजे, मुफली का दाना, फिर फडल नहीं, खताता है, फिर फा लिजे लोजी तो है, बो, जिनको अ झाल झाल झाल